Hello friends, welcome to my channel technical Aseer. दोस्तों, ये मेरे पास ओप्पो का ए सैंतीस फ़ोन है, जो कस्टमर ने मुझको दिया है charging सही होने के लिए। तो दोस्तों, उसने बताया कि इसका charging पट्टा कटा हुआ है, तो इसको charging पट्टा नहीं डालेंगे हम, बल्कि charging रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों, आपको दिखाते हैं कि आप कैसे charging रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों, इसको क्या करते हैं, सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो चलिए इसको यहाँ से खोल लेंगे। इसकी ऑलरेडी पहले सिम आउटर निकल चुकी है, तो इसको ओपन कर लेते हैं, यहाँ से खोल लेंगे इसको। तो देख, देखिए दोस्तों, ये हमने इसको बैक कवर को हटा लिया है। तो यहाँ पर देख लीजिए, नीचे इसको पेच लगे हैं, यहाँ पर हम इसको खोल लेंगे। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ। तो चलिए दोस्तों, इसको हटा लेते हैं। तो देख लीजिए, हमने ये हटा लिया है। तो दोस्तों देख लीजिए, बिल्कुल इसका जो पट्टा पट्टा होता है charging वाला, बिल्कुल जैक लगा होता है, बिल्कुल कटा हुआ है, कहीं इस पर भी जो है लगा नहीं है। तो दोस्तों, इसकी charging कैसे बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई पॉइंट नहीं दिख रहे हैं charging बनाने के लिए। तो दोस्तों, आपको जंपर से बनाना पड़ेंगे, तो आपको बताएंगे कहाँ से जंपर देना है आपको, charging जो कि आपकी करेक्ट हो जाएगी, सही होने लगेगी। तो फ्रेंड्स, हमने ये charging कनेक्टर ले लिया है, क्योंकि हमें charging कनेक्टर जो लगाएंगे इसमें, जो पहले लगा होता है charging कनेक्टर वो हम लगाएंगे तो इसमें रोक नहीं सकता। तो हमने देख लीजिए charging कनेक्टर लिया है, इसमें दो पॉइंट इसके निकले हैं, इसमें स्क्रू कस जाएगा इसका, तो charging कनेक्टर बाहर नहीं निकलेगा। तो चलिए इसको हम लगाते हैं और आपको बताते हैं कि charging jumper कहाँ पर देना है आपको। तो दोस्तों, आपको जंपर वायर ले लेना है और दो जंपर इससे काट लेना है, लगभग इतने बड़े कि यहाँ से लगभग यहाँ तक आ जाए बैटरी कनेक्टर तक। तो आपको बताते हैं कि आपको जंपर कहाँ पे देना है, वो आपको दिखाएंगे। इससे पहले हम पहले ये जंपर काट लेते हैं, दो जंपर। तो ग्राउंडिंग दोस्तों हम यहीं कहीं पे दे देंगे, क्योंकि हमें ग्राउंडिंग यहीं मिल जाएगी करीब में इसके। देख लीजिए बिल्कुल यहाँ पे हमने कनेक्टर लगा, कनेक्टर लगेगा तो ये ग्राउंडिंग यहीं कहीं पे मिल जाएगी और हमको पॉजिटिव इसका यहाँ पे मिलेगा। तो इसके लिए दोस्तों हमें जंपर ले लेते हैं, तो जंपर हम काट लेंगे। तो चलिए इसको काट लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने जंपर ले लिया है ये, और इसको इसको सोल्ड कर लेंगे, एक पॉजिटिव पर एक नेगेटिव पर। तो इसको पॉजिटिव पर सोल्ड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने जंपर लगा लिए हैं। तो एक जंपर हमको यहीं पे देना है, ग्राउंडिंग पे हम इस पे दे देंगे, इस पिन के ऊपर दे देंगे कहीं भी। और दोस्तों जो प्लस पॉइंट है, तो दोस्तों हमें यहाँ पर देख लीजिए स्क्रू लगा हुआ है, हटा लेंगे पहले इसको यहाँ से। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए आप, बैटरी कनेक्टर के पास ये एक ब्लैक पट्टा टाइप का लगा होगा, आप अगर हटा दें यहाँ से तो इसके पास जो पॉइंट लगा है ये, इस पे हमें यहाँ पर पॉजिटिव देना है। charging कनेक्टर का जो प्लस पॉइंट है वो यहाँ पे देना है, तो हमारी charging जो है होने लगेगी। तो चलिए दोस्तों इसको लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने जो कनेक्टर लगाया है पहले हम उस पर वोल्टेज चेक कर लेते हैं, क्योंकि जो हमने कनेक्टर लगाया वो ठीक है या वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो चलिए इस पर चेक कर लेते हैं वोल्टेज। तो देख लीजिए मीटर हमारा दिखा रहा है, बिल्कुल वोल्टेज आ रहा है, फाइव पॉइंट समथिंग वोल्टेज आ रहे हैं। तो बस हमें इसके में सोल्ड करना है और charging होने लगेगी। तो चलिए इसको सोल्ड कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स हम इसको पेस्ट लगाकर थोड़ा सोल्ड कर लेंगे। तो देख लीजिए हमने इसको सोल्ड कर दिया है। तो ग्राउंडिंग वायर हम यहाँ पर सोल्ड कर देंगे। तो देख लीजिए ग्राउंडिंग वायर सोल्ड कर दिया है। अब इसको इसी तरह लगा देते हैं। अब तो नेटवर्क ये वायर था, मैंने लगा दिया है। तो अब इसको इसी तरीके से बंद कर लेंगे। तो देख लीजिए मैंने इसको लगा लिया है। अब इसको आप थोड़ा सा टेप लगा देंगे तो ये यहाँ से हटेगा नहीं, क्योंकि ये इसका हल्का सा टेप लगा देंगे तो यहाँ से ये हो जाएगा। और इसको जो हमने हटाया था ये इसको लगा देते हैं। तो, तो, तो फ्रेंड्स इसके स्क्रू यहाँ पर कस लेते हैं हम ये। तो स्क्रू से कसेंगे तो ये कनेक्टर में मजबूती आ जाएगी, कनेक्टर बाहर नहीं निकलेगा क्योंकि इसका पट्टा कटा हुआ है। तो हमने इसीलिए कनेक्टर इसमें वो लगाया था ताकि ये मजबूत रहे। तो दोस्तों इसका बैक पैनल हम लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स अब आपको चेक करके दिखाते हैं जो हमने charging बनाई है बिल्कुल करेक्ट हो गई है या नहीं हुई है। तो चलिए चेक कर लेते हैं इसको। तो फ्रेंड्स ये हमारी charging बिल्कुल सही हो गई है। तो इसी तरीके से आप jumper लगाकर charging ठीक कर सकते हैं, चाहे पट्टा नहीं बदलना पड़ेगा आपको, पट्टा बदलने में पैसे काफ़ी खर्च होते हैं। तो आप ऐसे charging बना सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो आपको तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें।